तो है गाईज वेलकम बेक टो माई चैनल तो आज हम जा रहे है उदेपूर तो जल्दी से उसके लिए रेडी होते हैं मैं उदेपूर अपनी एक फ्रेंड के साथ जा रहे हूँ क्योंकि हम एक साल से नहीं मिले थे तो मैंने सुचा के यार मिलते है और उदेपूर गूम भी लेंगे तो वो आ रही थी अपने घर से और मुझे जाना था इसकुटी लेके नादवारा जैसे ही मैं नादवारा पहुची उसने बोला के मुझे बहुत टाइम लगेगा तो मैं उसका वेट कर रही थी नादवारा बस्टेंड पर बस टेंट पर वेट करते करते मुझे लगबख एक गंटा हो चुका था लेकिन फिर भी वो नहीं आई थी फाइनली वो जब आई तो हम वहाँ से निकले उदेपूर के लिए उदेपूर और नाददवारा के बीच में एक टर्नल आता है जिसका व्यू काफी मस्त है आप यहां पर आओ तो यहां पर फोटो और वीडियो जरूर खिलिक करवाना बहुत जारे लोग यहां पर फोटो और वीडियो खिलिक करवाते हैं और इस टर्णल के जो बाहर का जो व्यू था जैसे हमने टर्णल पार की इसके बाहर का जो व्यू थाने वह काफी अच्छा था आप सोच नहीं सकते इतना अच्छा लग रहा था ना पहाडों के बीच में यह देखिया इतना मस्त लग रहा था ना गाइस जैसे हम उद्पूर पहुचे हमें यहां पर दिखी एक जील पर हमें यहां पर नहीं रुकना था क्योंकि हमें जाना था फते साकर एफेस पर तो हम डाइरेक्ट वहीं गए और हम यहां पर बिल्कुल नहीं रुके लेकिन इस इसे ओपन नहीं हो रही थी तो मुझे उस पर काफी आंसी आ रही थी कि तू फ्रूटी का पैकेट तक नहीं खोल पा रही है तो मैंने अपना मिरिंडा पीते पीते व्यू इंजोई किया और इसका व्यू काफी अच्छा था और हमने बहुत सारे फोटोस और वीडियो बना ठेSmith रही थी तो हमने साथ में काली पानी पूरी भी फिर मैंने बहुत टाइम हो गया है अब चलते हैं तो उसने बहुता है अब Nu कलते हैं पिर जैसे ही है हम निकलें तो रास्ते में यह आई ही गया तो मैं ने सुचा यार इसको कैसे भूल सकते हैं कैप्चर करना तो यह एफस का जो सारा जो पानी है वो इधर की और मूव होता है और बाहर की तरफ निकलता है तो इसका व्यू भी काफी अच्छा लगता है आप अपने घर की तरफ निकले और नाथ तुवारा पहुंचते ही मैंने शिल्पा को ड्रॉब किया बस टेंड पर और वो निकल पड़ी अपने घर की तरफ और मैं निकल पड़ी अपने घर की तरफ गर पहुंचते ही मुझे बहुत थकान हो चुकी थी तो मैं गर पहुंचते ही कपड़े चेंज किये और मूँ धोया और सो गई थी तो एक तेंक यू फोर वॉचिंग लाइक शेल सब्सक्राइब तो माई चैनल बाई सी यू नेक्ट